हेलो तो पि मैं बरतन साफ कर रही हूँ और आज में वीडियो की शुरुआत बरतन साफ करने से कर रही हूँ मैंने का कि मैं अपनी वीडियो भी शुरू कर लेती हूं और अब साइड में ही ना यहां सारे गुमे जाते हैं मतलब जासे पिंकी है बच्ची है उनके साथ ही कुछ बते करती रहती हूं साथ में काम करते रहते हैं गर में तो ऐसे ही रहता ही है मतलब अगर गर में दो चार बन दे हैं कि ला तो किसके साथ बात करेगा कोई इस वज़ कि उच्व तो पहले भी साफ करके होते हैं ये तो सिरभ उस टाइम के ही हैं जब आम नाश्ता करतें तब कई वर्तन है है क्योंकि इस नाइम वो भी होता है ना गैस वगेरा के सब कुछ हमें साफ करना होता है इस वज़े से और मैंने सारे बर्दन साफ कर दिया अब इनको साफ करने के बाद में बाहर रख दूँगी धूप में ताकि यह अच्छी से सुख जे और स्पीड दे को कितनी है और तब एको भी रखड रखड के ना इट के साफ करते हैं हम हेलो गुद मॉर्निंग वेल्कम बैक टू हर्यानू लोग अरिना और कैसे हो आप सब आई होप अच्छे होंगे कर आप साफ कर लिये करते हूं अभी अपनी वीडियो कुलुकर लेटी हूं अभी अब और आप करले काम है क्यूंकि तब दगक दिर्वा हटaimerी नहीं सिनी है तब जह शो उपर नेचे से, मतलब अंदर से उनका सारा विज निकाल ली दोंगे, उपर से में इनका थोड़ा सा ही चिलका उतार रही हूं देखते ना, पुझा नेका ये बी बता दे कौन बंदा हूं है मैं जो के बंदे हूं कहरे तुम सब देखते हो क्या ना मैं तरे कार्टून का मैं ना मैं कार्टून का मैं जो बढ़िए हम उदर बढ़िए और आपने देखी माटू की चैतानी ऐसे करता है ये कितनी बार तो मैं डिलीट कर देती हूं इसकी ये जिज्जे पर कभी-कभी मैं सोचती हूं कि चल रहा है ने तो अगर बच्चा कुछ कर रहा है और इसको दिख रहा है ना कि मतलब की सामने वीडियो चल रही है तो ये कभी कुछ करेगा और ये ऐसे कार्टून में देखता है न जो फोन में आजकर आने लगे ना कारटून बच्चों के वो ड्रामने से उनको देख देखने जादू कर रहा है ये कर रहा है करता है हमें भी आसे करने दो मुझे वह करने दो बस ऐसे लगा पड़ा है और पिंकी असाथ में यहां पर मैं उसके साथ भी बाते कर रही हूं फिर अके लिए बेटे बेटे भी कैसे बोर से ही हो जाते हैं और यह देखो मैंने सारे करे लिए और ऐसे काड़ लिया इनको और अंदर का मैंने सारा निकाल लिया क्योंकि मोटे मोटे से बीज थे वो सारे बीज निकाल लिया और उपर के छिलका थोड़ा से उतार लिया और मोटे बीज है कितने मोटे बीज है सारे निकाल के दे को यह वालत छोई कार यह रहा है और यह हरीमेच के इनको भी दो रख्या निकला अब हमेट इनको फीज में रखोंगे अब्यावाइऑ इस पे बहुत सारा नमक डाल दिया, मैंने इस पे अब मैं इनको दूप में रख दूँगी, यहां तक पे न साइड में दूप आने लगी, यही पे रख दूँगी, और जब तक मैं और दूशरे काम कर लेती हूँ, और करेले चीलने के बाद मैंने वहां से सारा समान उठा दिया, जब तक पिंकी ने यहां जो कम रहे हैं, यहां पोच्चा लगा दिया, उसके बाद यह जो यहां का बेड़ा है, इसको दूल रही हूँ, मैं पानी डाल के वाइपर के साथ, इसको भी हम हफते में एक बार क्या दूल मिट्टी ना टाइलों पे होई जाती है, जो पोच्ची से सापनी होती है, वह वाइपर से साफ हो जाती है, पानी डाल के, क्यूंकि साइड शाइड में कहीं रही जाता है, और उसके बाद मैं दूबारा फीर रसोई में आगी, और आज मैं बनाने लगी हूँ केक बन रही हूं आज बच्चे बोल रहे हैं मैं मामी आज कबकीक बना वाप, और मैंने 2 पैकट तो यह सिम्पल वाले लिए बिसकिट के ओर दो पैकट लिए, क्रीम वाले, यह दूसरे भी है तो चोकलेट वाले जिसके ओपर चोकलेट आती है लगी वह वाले है, और आज ना और जासे हम दूसरे वाले केक का बैटर त्यार करते हैं मतलब यह देखो मैंने सारा पाउडर बनागे उसमें डाल दिया बाउल में और इदर तब तक मैं यह चडारी हूं पतिला साइड में ताकि इसका टेमप्रेचर सेट हो जे उसको डखके रख दूगे गयास करके और प्रक्र mines tutorial चाहिए मुझे जो भी डालना हो मैं कुछ भी बना रही हूं मैं एक साथ नहीं मतलब इसमें डाल जैसे जोड़ा है मैं थोड़ा-चाहिऑ इसमें दाल टोंगे मैं तोड़ा पकोड़ा थी ज़न करती हूं मैं ऐसे लिए क्वास नहीं प्केशर दूगे मैं आपको बोल रही हूं मैं इतुम्हें जब बतारी हूं कि यह मैंने चार कप बर्ली के चार तो बैटर इसके बाद पता चलता है क्योंकि मैंने बोर्डा के चीजिए वेश्टाइथ 12 ही थे कवा तो आपको डरना नहीं है यह ऐसी कोई नहीं होगी यह देखो कप ना यह अपर तक आजेंगे तो मैंने क्या गया मैंने इन में से सब में से थोड़ा थोड़ा निकाल के एक कप और साइड में रख दिया और बस फिर वह अच्छे से त्यार होगे और आपको भी ऐसी करना है अगर यह होजे ना मतलब ब नहीं हो पानि अच्छे साफ करके अच्छे तरह साफ करके अब मैं इनको भी बना लूंगी और यह निचोड निचोड की थाली में रख रही हो यह कि फिर अगर हम इसको टेल में डालेंगे ना तो पाने के छिंटे लगेंगे इसलिए यह जब तक इनकी सारी कड़वाहत न करली की सबजी आपको दूसरे तरीके से बना के दिकारी उच दिन तो मैंने कूट कूट के बना लिए वैसे बीच में वी एक बार बना लिए तो मैंने सुच्छा कि आज फिर बना रही हूं तो आज फिर मैं इसकी वीडियो बनाई लेती हूं और इनको भी फ्राई करके निकाल लेंगे बस फिर प्याज वगएरा सब कुछ डाल दूंगे और केक की बात फिर फिर बीच में रहागी ओ देखो अपर तक आगे ना कप आपको दिख रहा है इस वज़े से मैंने फिर साइ प्याज भी जब तक होगे प्याज होने के बाद मैंने आज करेले में यह भी ड़ल लेते हैं और यह पदिन्ना लेके आए वह भी हमने सुका दिया देखो यहां पे दो तीन दिन में यह पुदिन्ना भी सूख जाएगा और फिर भी इसका पाउडर बना के डबी में परके और यह देखो जब तक प्याज भी ब्राउन कलर के होगे अलू भी गल के प्याज बिल्कुल सौफ्ट होगे मतलब वह और उसके बाद मन इसमें टमाटर डाल देर हरी मेर्च भी मन ने मोटी मोटी काटके रखिए और उसके बाद सारे सुके मसले डाल दिये बस नॉर्मल व ताकि इन सब का मसाला अच्छे से मतलब करें लेके अंदर भी चला जाए और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल दिया और मिक्स करके अब में इसको ठक के रख दूंगी पांच मिन्ट के लिए ताकि इनका मतलब जो टेश्ट है सारा अच्छे से होजे करें लेके अंदर भी चला जाए और यह देखो सबजी बिल्कुल त्यार होगी बनके अब हमारी और मिलते हैं आपको थोड़ी देर बाद और यह देखो केक बनने के बाद अब मैं आपको दिखा रही हूँ एक इतने अच्छे से त्यार हुआ है ना देखो मैं इसमें डाल टूथपिक डाल के दिखाई बिल्कुल साफ निकली ताकि हमारा केक अब त्यार है देखो पांच कप है इस विज़े से मैंने आपको बता करते हो और कि बहुत असाना कोई ज्यादा मुश्किल वाला काम नहीं आये अच्छा एक बीखिडाओ इनको बोलो तेश्की तेश्की अच्छा माला तो आप से मैं अब मिल रही हूं आप मैं पांच बीची के अस-पास का टाइम है और दोपैर में हमने बनायते करे लेगी सब्जी और ना सब्जी बनाने में तोड़ा टाइम था उस वीच मैंने सुच्छा कि तोड़ा सा कपकेक बना लेती हूं आज बच्छों के लिए और साइड में मैंने कपकेक बनाया और कितना अच्छा बना था ना फिर बनाके वह हमने फ्रीज में रख दिया ता यह सही फिर उसके उपर जो मैंने वह मैल्ट की हूई वह सीरप डाला था ना उससे थोड़ी सी डेकॉरेशन कर दी उसकी और सबने खाया बहुत ही ज्याद अच्छा लगर केक बनाते होना केक को ना 10-15 मिंट के लिए अदे घंटे के लिए एक बार फ्रीज में रख दिया को फिर आप उसका टेस्ट देखना कितने कितना मतलब अच्छे वाला टेस्ट आता है केक का मैं आपको बस यही बतारती कि आज मैंने कपकेक बनाया क्योंकि मैंने देखो कितने सिंपल तरीके से बनाया और फिर खाना उसी टाइम जब तक एक केक त्यार हुआ उसी टाइम भी हमारा त्यार होगा फिर हम बस मैंने उसको फिरीज में रख दिया उठाके और मैं तो आपको अद्य गंटे के लिए बोल रही हूं कि रखो मैंने केक मेरा अच्छा उसके बाद हमने उसको सड़ी चार बजे निकालना फिरीज में से क्योंकि साम के टाइम ही फिर दो पैर में तो कौन खाएगा फिर हमने उसको साम के टाइम महीं खाया और इतना अच्छा वना मैंने उसके उस पे थोड़ीशी जो सीरप मैंने लाकर रख़ा हुआ जुआ है अच्छा बना ना आप प्रेशन करना अपने बच्चों को देना बना के और कितना अच्छा बनाना और आज मैंने इस बिस्किट भी ओर हो गें लिए सिंपल वाले बिस्कित थे जो क्रीम वाले बिस्कित होत daylightT computed format उनले ж אומר में तो इस जैसे मैं तोड़ा कि दिखा आप और कप में आप थोड़ा तोड़ा ही डाले वही अच्छा रहीगा जाध में कब निकल के आजेगे फूल जेगा और फिर कब से बाहर आजेगा वह निकल के इस वज़ जैसे आप 2-3 चम्मची डालना कब के अंदर और तब आपके कब उपर तक आजाएंगे वह केक फूल के फिर वह उपर तक आजाएगा उसमें और इसलिए मैं आपको दिखा रही थी कि कि हमने अभी खाया ओँ या कि ओ देखो कितने अच्जे से बना भाता इसलिए मै अज आपको दो पर मिनी बोला कि आप भी खा लो खाना तो मैं आज आपको बोल रही हूँ कि आप भी खालो केग का जो तो कितना अच्छा बनाएज ना तो आप सब लुए खालो और खाने के बाद फिरyg में वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करना तो मिलते हैं कल आपको एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए ओके बाई